Tundra ecosystem, first the contents. Here we are actually discussing the different forms of tundra ecosystem. अगर हम देखें तो Tundra Ecosystem में जो मॉड्यूल वन है उसके अंदर हमने इसके बेसिक फीचर्स देख लिए हैं। तो यहाँ हम देखने जा रहे हैं कि Tundra Ecosystem के फर्दर टाइप्स क्या है और ये कहाँ कहाँ एग्जिस्ट करता है। तो Tundra Ecosystem की दो बेसिक टाइप्स हैं, that is the Arctic tundra and the alpine tundra. तो first the map of tundra ecosystem. यहाँ हमारे पास जो है अगर आर्कटिक टुंड्रा का मैप देखें, यानी कि टुंड्रा के इकोसिस्टम जो आर्कटिक रीजन में मौजूद है उसकी क्या है, तो यहाँ हमारे पास जो मैप, ये वर्ल्ड मैप, इसमें आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास एक तरफ जो है वो अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका के बिल्कुल टॉप के ऊपर अगर हम देखें तो कनाडा का जो नॉर्दर्न रीजन है, जो इसको ब्लू कलर में शो, स्काई ब्लू कलर में शो किया गया है, this is actually the Arctic tundra. इस तरह से जैसे जैसे हम उस तरफ आएँ तो ये जो एशिया और यूरोप का जो नॉर्दर्न रीजन है, this is also the Arctic tundra. तो ये सारे के सारे रीजन जो होगा this is the Arctic tundra, जो कि यानी कि नॉर्थ ऑफ यूरोप या कह सकते हैं कि north of actually the Russia, Russia का नॉर्दर्न पार्ट, और इस तरह से जो कनाडा का जो नॉर्दर्न पार्ट है वो आर्कटिक टुंड्रा को रिप्रेजेंट करता है। आर्कटिक टुंड्रा को अगर हम यानी कि फिजिकली मैप के ऊपर देखना चाहेंगे तो it is present in the north of Canada, north of the Russia. Russia और कनाडा के नॉर्थ के ऊपर ये मौजूद हैं। अच्छा, यहाँ चंद एक जो टाइप्स के स्पेसिफिक लोग जो है वो रहते हैं, जिसमें हमारे पास the first one the Nganasan and the Nenets. Nganasan और नेट्स जो है ये स्पेसिफिक टाइप्स ऑफ लोग हैं या कबीले हैं जो क्या करते हैं कि वहाँ जो वो इस आर्कटिक टुंड्रा के एरिया में जो है वो इनहेबिट इनहेबिट हैं या फिर रह रहे हैं उसमें। तो environment conditions are very severe. Environmental condition वो सवियर है, इस तरह ह्यूमन पॉपुलेशन भी यहाँ जो है वो बराए नाम है। ये चंद एक जो है वो few thousand peoples are living there, इस एरिया के अंदर फ्यू थाउजेंड पीपल जो है वो रह रहे हैं। तो टेम्परेचर आर्कटिक टुंड्रा का वही होगा जो नॉर्मल इसमें है कि नहीं कि माइनस ट्वेंटी से लेकर माइनस थर्टी से लेकर ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड, यानी इट मे बी नॉर्मल जो है वो माइनस थर्टी रहेगा विंटर में, और जो स्प्रिंग के अंदर या जब हम बात करेंगे कि समर की तो ये ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड तक आएगा। लेकिन एक्सट्रीम कंडीशन में ये टेम्परेचर माइनस थर्टी के बजाय minus forty, minus fifty, even minus sixty तक जो वो चला जाता है। तो अब यह है कि आर्कटिक टुंड्रा को अगर हम देखें तो ये जो बायोम है या जो इकोसिस्टम है it is highly vulnerable, conditions बहुत सवियर हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर कोई भी चेंज जब होगी तो उसके बहुत लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट होंगे। मसलन अगर इसके अंदर जो प्लांट्स मौजूद हैं, जो प्लांट्स जो श्रब्स की फॉर्म में मौजूद है, जो बज़ाहिर हमें यानी चंद एक श्रब्स नज़र आती हैं, लेकिन अगर उन श्रब्स को हम देखें उसको ग्रो करने में it may have taken hundred of years, कि उसको ग्रो करने में हंड्रेड ऑफ ईयर्स के बाद उसका साइज़ जो उतना एक रीजनेबल साइज़ तक वो पहुंचा है। तो अगर इसको कोई डैमेज होगा तो वो फिर उसका इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म होंगे।
एनिमल्स और प्लांट लाइफ की अगर हम बात करते हैं तो एनिमल्स जो हमारे पास मौजूद हैं इसमें आर्कटिक फॉक्स मौजूद है, दैट्स अ पोलर बियर है, या फिर क्या वुल्व्स हैं, रेनडियर मौजूद है, या फिर इसके अलावा जो है वो यानी गूज मौजूद है, और इसके अलावा फिर जो है वो माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं ये they are important part of the Arctic tundra. Migratory जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं ये नॉर्मली ड्यूरिंग द जो स्प्रिंग सीजन होगा they will move to that side, वहाँ मूव करेंगे ताकि इसको जो है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो वेजिटेशन है या इंसेक्ट्स अगर वहाँ कोई यानी कि वेजिटेशन के ऊपर मेनली क्या करते हैं वो डिपेंड करते हैं। Plant life of Arctic tundra it is consisting of lichens, mosses, या फिर इसके अलावा हमारे पास स्पेसिफिक ग्रासेस हैं और श्रब्स हो सकती हैं। Second type of tundra, tundra की इकोसिस्टम की या टुंड्रा बायोम की जो दूसरी टाइप है वो है एल्पाइन टुंड्रा। अच्छा, एल्पाइन वर्ड जो होता है ये आमतौर पर हम माउंटेन्स के लिए यूज़ करते हैं, हाइट के ऊपर। माउंटेन्स में भी जैसे जैसे हम माउंटेन बड़ी जो माउंटेन्स हैं उसको ऊपर चलते चले जाते हैं तो कंडीशन सीवियर होती चली जाती हैं। यानी इसके सिंपल एग्जांपल यूँ लें कि अगर हम यहाँ से जो हमारे सिंध का इलाका जो है वो अगर आप देखो डेजर्ट फॉर्म में है, वो क्लाइमेट बड़ा हार्ड हार्श है, उसका वार्म क्लाइमेट है। जैसे जैसे हम नॉर्थ की तरफ जा रहे हैं तो हाइट क्या हो रही है, जो समंदर से जो हाइट है वो क्या बढ़ती चली जा रही है। हाइट बढ़ने का इफेक्ट क्या है कि टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता डिक्रीज़ हो रहा है, यानी जो मरी का टेम्परेचर है वो वाकई साउथ के एरिया से कम है। इससे अगर जैसे आप नॉर्दर्न एरियाज में नारान कागान फिर चले जाते हैं, फिर उसके बाद आगे काराकोरम की तरफ चले जाएंगे तो टेम्परेचर मज़ीद डिक्रीज़ करता चला जाएगा। अब इसका इफेक्ट क्या है, जैसे जैसे टेम्परेचर डिक्रीज़ कर रहा है तो इसका मतलब है कि जो कंडीशंस फिर वही आ रही हैं जो टुंड्रा इकोसिस्टम की हैं। इसलिए जो बहुत हाइट पे माउंटेन्स मौजूद हैं उनके जो टॉप के रीजन्स हैं उसके ऊपर बिल्कुल वही क्लाइमेटिक कंडीशन एग्जिस्ट करती हैं जो पोल्स के ऊपर एग्जिस्ट करती है, जिसको टुंड्रा इकोसिस्टम की जो खास कंडीशंस होती हैं वो एग्जिस्ट करती हैं। यानी वहाँ ट्रीज़ कोई नहीं होंगे, वहाँ नाइन मंथ्स तक जो है वो या टेन मंथ्स तक जो है वो विंटर चलेगा, शॉर्ट जो है उसके अंदर स्प्रिंग सीजन आएगा। तो ये तमाम चीज़ें जो होती हैं वो टुंड्रा इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट करती हैं। अब ये जो एल्पाइन टुंड्रा है यानी कि जो माउंटेन्स के ऊपर टुंड्रा मौजूद है, ये पूरी दुनिया में थ्रू आउट जो है वो जहाँ भी माउंटेन्स मौजूद है वहाँ ये पाया जाता है। जैसे अगर हम देखें इवन अफ्रीका के अंदर मौजूद है, अमेरिका में मौजूद है, यूरोप में मौजूद है, एशिया में मौजूद। एशिया में स्पेसिफिकली अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो हमारा जो काराकोरम है, जिसको हमारे पास जो वो जो नॉर्दर्न जो काराकोरम माउंटेन्स का एक सिलसिला जो है वो उसमें जो है वो टुंड्रा इकोसिस्टम जो है वो एग्जिस्ट करता है। तो इस डायग्राम के अंदर अगर हम देखें तो ये जो हमारे पास डिफरेंट एरियाज, जैसे ये अगर हम सबसे डायग्राम का एक पार्ट देखें इसकी जो है वो, तो इसमें नॉर्थ अमेरिका के अंदर हमें बाकायदा ये जो शेडेड एरिया मिल रहा था, मतलब ये माउंटेन्स हैं जो कि अल्पाइन टुंड्रा को रिप्रेजेंट कर रही हैं। साउथ अमेरिका माउंटेन्स हैं जो टुंड्रा इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट कर रही हैं। इवन अफ्रीका के अंदर बिल्कुल साउथ के ऊपर चले जाएँ तो हमें बाकायदा वहाँ एक टुंड्रा इकोसिस्टम जो है वो अल्पाइन टुंड्रा मिलेगा, माउंटेन्स मिलेंगी। यूरोप के अंदर माउंटेन्स मौजूद हैं, एशिया के अंदर माउंटेन्स का बहुत बड़ा सिलसिला मौजूद है, इसलिए एशिया के अंदर अगर आप देखें तो हमें सबसे ज़्यादा अल्पाइन टुंड्रा जो है वो हाईलाइटेड फॉर्म में मिल रहा है।
What is the flora and fauna of tundra ecosystem? अब Tundra Ecosystem जो फ्लोरा होगा वो तो ऑलमोस्ट वही है जो कि मौजूद है, यानी कि अल्पाइन टुंड्रा का वही होगा जो कि आर्कटिक टुंड्रा का हो। यह लाइकन्स होंगे, मॉसेज होंगे और इसके अलावा इसमें जो वो श्रब्स मौजूद होंगी। एनिमल लाइफ जो है वो जो अल्पाइन टुंड्रा है उसकी आर्कटिक टुंड्रा से बहुत हद तक डिफरेंट है और इवन एक अल्पाइन टुंड्रा की लाइफ दूसरे अल्पाइन टुंड्रा से क्या है, मुख्तलिफ है। अब क्योंकि ये अल्पाइन टुंड्रा आपस में कनेक्टेड नहीं है तो इसलिए हर डिफरेंट जो है वो पैचेस पे जो अल्पाइन टुंड्रा मौजूद है उसकी उसके अंदर आपको एक डिफरेंट लाइफ जो है वो मिले मिलेगी। कहीं आपको गोट्स की एक टाइप मिलेगी, कहीं दूसरी तरफ गोट की दूसरी टाइप मिलेगी, कहीं स्पेसिफिक शीप मिलेगी। तो इवन जो एनिमल्स हैं वो क्या करेंगे, इसमें वेरिएबल मिलेंगे। अच्छा, जो प्लांट्स हैं they are having very long roots. Plants की जो एक्चुअली जो रूट्स हैं वो ज़्यादा स्प्रेड की होती हैं सॉफ्ट सॉइल के अंदर, जो कि एक्चुअली जो डॉर्मेंट कंडीशन है उसके अंदर प्लांट को सर्वाइव करने में हेल्प आउट करेंगी, यानी कि विंटर के दौरान उसको स्लो सपोर्ट करेंगी। एनिमल्स में अगर हम देखते हैं तो इसमें हमारे पास माउंटेन गोट्स हैं, बिग हॉर्न शीप आ जाती है, देन चिंचला याक है, या फिर इसका पिक्का वगैरह जो है, this is all these are all different types of animal present in different types of tundra alpine tundras. तो क्लाइमेटिक कंडीशंस, क्लाइमेटिक कंडीशंस अगर हम देखें तो जो आर्कटिक टुंड्रा और जो इसकी जो है वो अल्पाइन टुंड्रा की क्लाइमेटिक कंडीशन तो ओवरऑल सेम है। यहाँ हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि what is the effect of the what is the impact of changing environment on the tundra ecosystem. ये जो इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग आ रही है, इसका Tundra Ecosystem के ऊपर क्या इफेक्ट होगा। तो Tundra Ecosystem जैसे हमने शुरू में कहा it is very vulnerable system. तो जितनी भी इन्वायरमेंटल कंडीशन चेंज होगी वो इसको सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट करेंगी। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमें देखने की उसमें यह है कि कार्बन, एक बहुत बड़ी अमाउंट में कार्बन जो है यहाँ क्या है, ट्रैप फॉर्म में मौजूद है। इसका मीथेन, एक बहुत बड़ी अमाउंट ऑफ मीथेन जो है वो क्या है कि यहाँ ट्रैप फॉर्म में मौजूद है। अब ग्लोबल वार्मिंग जब होगी तो अल्टीमेटली वो कार्बन वहाँ से रिलीज़ होगी और कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में एयर में आएगी, जिसकी वजह से मज़ीद जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड आने से जो इन्वायरमेंट है ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसका मीथेन जो है ये कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा ख़तरनाक गैस मौजूद है, अगर ये इन्वायरमेंट में आएगी तो इसे ग्लोबल वार्मिंग या अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा जो शूट कर जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है इन ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, उससे अल्टीमेटली जो Tundra Ecosystem है वो आहिस्ता आहिस्ता डिस्टर्ब हो रहा है, जिसकी वजह से Tundra Ecosystem की जो पुरा पहले वाली कंडीशन है वो अब नहीं है। जैसे अब इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता स्प्रिंग सीज़न जो है वो ज़्यादा बढ़ रहा है। स्प्रिंग सीज़न ज़्यादा होने का मतलब ये है कि Tundra Ecosystem के अलावा जो बाकी इकोसिस्टम से एनिमल्स हैं वो वहाँ मूव करके जा रहे हैं। जैसे रेड रेड फॉक्स जो है वहाँ मूव करके गया, जिसके रेड फॉक्स और आर्कटिक फॉक्स के दरमियान एक कंपटीशन शुरू हो गया। अब चूँकि आर्कटिक फॉक्स जो है वो उतना एडवांटेज पर नहीं है तो इसके लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट जो है वो हो सकते हैं।
इसी तरह से वहाँ डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंसेक्ट्स और डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो इस्टेब्लिश कर रहे हैं। Permafrost is melting. Tundra ecosystem की खास पहचान जो परमाफ्रॉस्ट है वो क्या कर रही है, मेल्ट कर रही है। तो इसके मेल्ट करने से अल्टीमेट जो इफेक्ट होगा वो ये होगा कि जो Tundra Ecosystem वो अपनी जो बेसिक नेचर है उसको खो देगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ हो जाएगी, मीथेन जो है वो रिलीज़ होना शुरू हो जाएगी।